इस वीडियो में हम समझेंगे कैपेसिटर। कैपेसिटर एक ऐसी डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को charge की फॉर्म में स्टोर करता है। कैपेसिटर का काम लगभग बैटरी जैसा ही होता है, लेकिन कैपेसिटर में एनर्जी अलग तरीके से स्टोर होती है। बैटरी के कंपैरिजन में कैपेसिटर बहुत कम एनर्जी स्टोर करता है, लेकिन कैपेसिटर में एनर्जी स्टोर और रिलीज करने की स्पीड बैटरी के कंपैरिजन में बहुत फास्ट होती है। आइए समझते हैं कि कैपेसिटर कैसे काम करता है। कैपेसिटर में दो मेटेलिक प्लेट को एक इंसुलेटिंग मीडियम से सेपरेट रखा जाता है। मेटेलिक कंडक्टर में पॉजिटिव charge स्टैटिक होते हैं, जबकि negative particle electrons freely move कर सकते हैं। साथ ही मेटेलिक कंडक्टर में पॉजिटिव charge और इलेक्ट्रॉन्स के नंबर सेम होते हैं, जिसके कारण मेटेलिक कंडक्टर इनिशियली न्यूट्रल होते हैं। अब अगर हम मेटेलिक कंडक्टर में एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स पुश करने के लिए फोर्स अप्लाई करें तो हम पाते हैं कि ऐसा कर पाना पॉसिबल नहीं है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सेम charge के पार्टिकल एक दूसरे को रिपेल करते हैं। जब भी कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मेटल प्लेट में एंटर करने की कोशिश करता है तो उस मेटल प्लेट के इलेक्ट्रॉन्स उसे रिपेल करते हैं और इसीलिए एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करने के बावजूद मेटल प्लेट इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल ही रहते हैं। मान लेते हैं कि इस मेटल प्लेट के पास एक दूसरे मेटल प्लेट को रखा गया है। जब इलेक्ट्रॉन्स फर्स्ट मेटल प्लेट में एंटर करते हैं तो दूसरे मेटल प्लेट के इलेक्ट्रॉन्स रिपेल होने लगते हैं और मेटल प्लेट से बाहर आने लगते हैं। इलेक्ट्रॉन्स बाहर आते ही दूसरे मेटल प्लेट पर पॉजिटिव पार्टिकल के नंबर नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स के कंपैरिजन में ज्यादा हो जाते हैं।
और ये positive particle first metal plate के इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करने लगते हैं। हम ये देखते हैं कि फर्स्ट मेटल प्लेट में जितने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स ऐड होते हैं, उतने ही इलेक्ट्रॉन्स दूसरे प्लेट से एग्जिट होते हैं। हम देख सकते हैं कि फर्स्ट मेटल प्लेट पे नेट नेगेटिव charge क्रिएट होता है, वहीं दूसरी ओर इक्वल और ऑपोजिट charge क्रिएट होता है। साथ ही हम एक्सटर्नल फोर्स की मदद से दोनों मेटल प्लेट के नेट charge को इंक्रीज और डिक्रीज भी कर सकते हैं। दोनों मेटल पे charge क्रिएट होने के बाद दूसरे मेटल के positive charge particle first metal के नेगेटिव पार्टिकल इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करते हैं। अगर हम एक्सटर्नल फोर्स फर्स्ट मेटल से रिमूव कर दे तो हम देखते हैं कि मेटल के इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे को रिपेल करने लगते हैं और एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स मेटल से बाहर आ जाते हैं। वहीं दूसरी ओर मेटल प्लेट के इलेक्ट्रॉन्स अपनी इनिशियल पोजीशन पे वापस आने लगते हैं और फिर से दोनों मेटल प्लेट पे नेट charge जीरो हो जाता है। इन मेटल प्लेट का charge और डिस्चार्ज होना ही कैपेसिटर का मेन फंक्शन है जिस पे वो वर्क करता है। कैपेसिटर को charge करने के लिए हमें एक्सटर्नल सोर्स की ज़रूरत होती है, उसके लिए हम बैटरी का यूज़ कर सकते हैं। एनिमेशन में हम देखते हैं कि जैसे ही हम कैपेसिटर को बैटरी से कनेक्ट करते हैं, वैसे ही कैपेसिटर के एक मेटल के इलेक्ट्रॉन्स वायर के थ्रू कैपेसिटर के दूसरे मेटल पे ट्रांसफर होने लगते हैं। इस प्रोसेस को हम चार्जिंग कहते हैं और इस कंडीशन में बैटरी और कैपेसिटर का पोटेंशियल सेम होता है। बैटरी रिमूव करने पर मेटल के एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स मूव नहीं करते। ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों मेटल प्लेट के बीच इंसुलेटिंग मीडियम होता है। अब अगर हम कैपेसिटर को वायर के थ्रू एक बल्ब से कनेक्ट करें तो हम देखते हैं कि कैपेसिटर के एक टर्मिनल से इलेक्ट्रॉन्स दूसरे टर्मिनल पे ट्रांसफर होने लगते हैं।
सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होने से करंट बनता है और बल्ब से लाइट एमिट होने लगती है। और इस तरह कैपेसिटर एक एनर्जी स्टोरेज डिवाइस की तरह काम करता है। Thanks for watching. अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।